हलो फ्रेंज वेलकम बैक टू आर चानल पृत्वी फाउंडेशन इंडियन काउंसल ऑफ अग्रिकल्चर रीसर्च इंस्टिट्यूट यानि आई सी ए आर ने असिस्टेंट पोस्ट के लिए रिक्रूट्मेंट रिलीस कर दिया है ये औल इंडिया की वेकेंसी है और सभी ग्रैजुएट कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं इस वीडियो में इस नॉटिफिकेशन के रिगार्डिंग सारी इंपॉर्टन ची क्या होंगे और कितनी आपको सालोरी दी जाएगी इस असिस्टेंट पोस्ट के लिए वीडियो में एंड तक बने रहे हैं पर अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरण सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि यहां पर हम आपके लिए डेली वेकेंसी की वेकेंसी दिख ली है यह डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री ओफ अगरिकल्चर और फार्मर वेलफेर के अंडर आता है इसमें सबसे पहले आपसे इंपॉर्टेंट डेट और टाइम डिस्कुस कर लेते हैं जो इस असिस्टेंट की पोस्ट के लिए ऑनलाइन अप्लिकेशन फ जो की होगा कंपुटर बेस्ट ये लास्ट वीक ओफ जून में होगा अभी ये टेंटेटिव है और इसमें जो आपका मेंस एक्जैमिनेशन होगा इसकी भी डेट आपको इनफॉर्म कर दी जाएगी और जो स्किल टेस्ट होगा आपका वो भी लिटर आपको इनफॉर्म कर दी जाएगी वेकेंसीज की बात कर लें तो इसमें कितनी टोटल नंबर ओफ वेकेंसीज हैं यहां पर केटेगरी वाइज सब कुछ मेंशन है ICAR यानि Indian Council of Agriculture Research Institute के हेड़क्वार्टर के लिए जो वेकेंसीज हैं वो हैं 71 जिसमें अगर हम कैटेगरी वाइस बात कर लें तो जर्णल कैटेगरी के लिए हैं 44 OBC कैटेगरी के लिए 16, SC के लिए 7, ST 1, EWS 3 और PWD के लिए है 3 वेकेंसी यह है ICAR के हेड़क्वार्टर के लिए वेकेंसी सेकेंड है ICAR Institute के लिए कितनी नंबर ओफ वेकेंसी है 391 जिसमें की 235 है जर्णल कैटेगरी के लिए 79 वेकेंसी हैं OBC के लिए 41 फॉर SC, 13 फॉर ST, 23 फॉर EWS और 5 फॉर PWD यानि की टोटल नंबर ओफ वेकेंसी आपकी है 462 इसमें अगर हम Essential Qualification की बात कर ले तो इसमें आपके पास Bachelor's Degree होनी चाहिए तभी आप इस पोस्ट के लिए Apply कर सकते हैं इसमें केवल आपसे Important Points ही डिस्कुस किया जा रहे हैं Notification का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा पूरा Notification केरफुली रीड करके देन अपना फॉर्म फिल करिए Examination Cities यहाँ पर दी गई है जो preliminary examination होगा आपका वो online होगा computer based होगा और mains जो आपका examination होगा उसके लिए भी जो cities दी गई है कहां आपर mains examination होगा वो भी यहाँ पर mention है जैसे कि दिली, नोइडा, कोलकता, गुवाटी, पटना, लखनौ, हाइदराबाद, बैंगलरू, मुंबाई आप अपने state के हिसाब से इसमें अपना exam location चेक कर सकते हैं और उस अकॉर्डिंग फिल कर सकते हैं और एक बार center fill करने के बाद center change नहीं किया जाएगा यहाँ page is mentioned है, no request for change of center would be entertained at a later stage age limit की बात करने इस examination की तो आपकी minimum age इसमें 20 years होनी चाहिए और maximum 30 years होनी चाहिए और इसमें age relaxation भी आपको दिया जाएगा if you belong from SCST category तो आपको age relaxation 5 years को दिया जाएगा in case of OBC, यहाँ पे 3 year का relaxation दिया जा रहा है non creamy layer को, OBC non creamy layer को 3 year का age relaxation दिया जाएगा person with benchmark disability को maximum 10 year का relaxation दिया जाएगा और अगर आप एक PWD candidate हैं और आप belong करते हैं OBC, ST या फिर OBC non creamy layer से तो आपको यहाँ पे up to 45 years तक का age relaxation दिया जाएगा और OBC non creamy layer को up to 43 years तक का age relaxation दिया जाएगा application fees की बात कर लें तो इसमें अगर आप general category के हैं OBC non creamy layer है EWS है तो आपको examination fees 700 रुपीज पे करनी पड़ेगी और registration fees आपकी 500 है यानि कि total आपको 1200 रुपेस में देने पड़ेंगे और अगर आप women है SC है, ST है, person with benchmark disability है तो आपको केवल इसमें registration fees पे करनी है examination fees इसमें नहीं लगेगी आपकी यानि कि total आपको 500 देना है इसमें अगर आप mode of selection की बात कर लें तो यहाँ पे दिया हुआ है the number of qualified candidates for the mains examination will be 10 times the number of vacancy यानि कि mains examination के लिए उतने candidates short list होंगे जितनी आपकी number of vacancy है उसके 10 times अब यहाँ पे second point जो mention है the minimum qualifying marks in prelims and mains examination will not be less than as follows यानि कि minimum आपकी इतने percent marks आने चाहिए prelims में और mains examination में तभी आप qualify करेंगे journal category के लिए 30% OBC EWS category के लिए 25% SC ST दिव्यांग candidates के लिए 20% आपको इतने percent marks लाने हैं जिससे की आप prelims और mains exam को qualify कर सकें इतने minimum marks आपको लेकर ही आने हैं इसमें और जो आपकी performance होगी आपके paper 1 which is prelims and paper 2 which is mains examination इन दोनों के aggregate performance के basis पे आपको skill test के लिए बुलाया जाएगा एक आप जो आपका computer proficiency test होगा और उस according फिर merit list प्रिपेर की जाएगी आपके performance के basis पे आपके paper 1, paper 2 के performance के basis पे आपकी merit list बनेगी इसमें जो computer का skill test होगा आपका ये केवल qualifying in nature होगा इसके लिए आप कैसे apply करें तो यहाँ पे official website का link given है notification में इस website पे जाके आप अपने form को fill कर सकते हैं notification को thoroughly read कर सकते हैं carefully read कर सकते हैं then अपना form fill कर सकते हैं यहाँ पे आपको step by step कैसे अपना form को fill करना है सारे detail में चीज़ें mention की गई हैं steps for applying में सबसे पहले आपको क्या करना है ICAR के official website पे जाना है वहाँ पे जो एक tab होगा recruitment cell का उस पे जाना है वहाँ पे सारे instruction आपको given होंगे I agree के box पे आपको आपको क्लिक करना है उसके बाद आपको sign up करना है वहाँ पे नेम अपना valid phone number valid email ID वहाँ पर register करनी है और उसके बाद आपको आपका एक login ID और password दे दिया जाएगा आपके registered mobile number और आपकी email ID पे सेकंड स्टेप है आपका filling up of application and submission of fees पहले आपने sign up कर लिया अब उसके बाद आप अपने application form को पुरा fill करेंगे इसमें जो भी details रहेंगी और उसमें fees को submit करेंगे आप फिर दुबारा से login करेंगे उसमें क्योंकि अब आपको आपका एक login ID और password दे दिया किया आपके registered mobile number या फिर email ID पे जितनी भी desired information होंगी आपको वहाँ पे fill करनी है अपने documents को upload करना है photo sign आपका जो भी documents required हो उसके बाद आपको आपकी fee payment करनी है fee payment करने के बाद आपका form फिल हो जाएगा आपको आपके form को download कर लेना है form filling के regarding हर चीज बहुत ही detail में आपके mention की गहीं है कि photograph क्या size होना चाहिए आपका 50 KB से 80 KB के बीच में होना चाहिए और JPG format में होना चाहिए signature आपका white paper पे black ink pen से sign होना चाहिए आपका और इसकी भी size 10 KB से 30 KB के बीच में होनी चाहिए जिसका format JPG होना चाहिए हर चीज यहां पे mention की गई है और कोई भी file कोई भी document अगर आपको upload करने है तो उसका भी size यहां पे given है कि कितना होना चाहिए 50 KB से 1000 KB के बीच में अभी जो vacancies यहां पे दी गई है को tentative है यह increase हो सकती है यहां पर आपको number प्रोवाइट किया गया आपको कोई difficulty आप टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हैं और timing में में मेंशन है 10 a.m. to 6 p.m. from Monday to Saturday examination center पर आपको आपका admit card और एक photo ID लेके जाना है यह तो must होता है और official notification में आपको institute wise vacancy position दी गई है assistant post के लिए उसे आप देखे अपने according फिल कर सकते हैं इसमें total number of vacancies है 462 जिसमें general category के लिए 279, OBC category के लिए 95, SC48, ST14, EWS26 और PWD के लिए 8 तो यह थी आपकी ICAR में assistant post के लिए notification I hope कि आज की यह notification आपको clearly समझ में आई हो still अगर आपको कोई भी doubt है तो उसे आप comment section में पूछ सकते हैं एक बर फिर से आपको सारी important dates बता दें online form submission 7th में से start हो चुका है जिसकी last date है 1st June, fee payment की last date है 1st June, correction window है 5 June to 7 June और इसका freelance examination जो है वो June के last week में हैं यह all over India की vacancy है और इसमें जो salary आपको दे जाएगी वो है ICR headquarter के लिए है 45,000 पर month और ICR के institute में है 35,400 पर month यह आपकी initial salary है इसके लिए male और female दोनों candidate apply कर सकते हैं इस exam में selection process की बात कर ले तो यह 3 stages पर conduct किये जाएंगी जिसमें 1st stage है आपकी preliminary examination, 2nd stage है mains examination and 3rd stage है skill test which is computer proficiency test जिसमें की prelims और computer proficiency test यह दोनो qualifying in nature होगी mains exam में आप जो number score करते हैं वो ही decide करेगा कि आप इस exam को qualify कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं जो final cut off होगी यह आपके mains exam के basis पे होगी और जो preference आपने भरी है आपके application form में आपकी preference प्लस आपने जो marks obtained किये हैं इन दोनों के ही basis पे आपको vacancy allot की जाएगी इसमें ICAR headquarter की और ICAR की institute की दोनों की अलग-अलग cut off होगी ICAR assistant में जो scheme of examination है वो तीन stages पे conduct होगी जैसा कि आपको already बताया जिसमें प्रिलिंस examination होगा जिसमें total number of questions 100 होगे जो कि 200 marks का होगा और time जो आपको दिया जाएगा इसमें वो है 1R चार केटेगरी से questions पूछे जाएंगे फर्स्ट केटेगरी है जर्नल intelligence and reasoning सकेंड केटेगरी जर्नल awareness, थर्ड quantitative aptitude and फोर्थ English comprehension इच सेक्शन से 25 questions पूछे जाएंगे 50 marks के होगे याने की 100 questions 200 marks के 1R आपको दिया जाएगा प्रिलिंस examination में सेकेंड आपका जो paper होगा वो है mains examination इसमें दो paper होगे प्रिलिंस examination computer based होगा, objective type होगा और ये दोनों ही set में आपको दिया जाएगा English में और Hindi में mains examination में भी दो paper होगे पहला paper आपका online mode में होगा और दूसरा paper आपका offline mode में होगा याने की written examination होगा mains में जो paper 1 होगा उसमें दो subject पूछे जाएगे आपसे जिसमें total number of questions होगे 150 और ये 200 marks का होगा जिसके लिए आपको time 2 hour दिया जाएगा इसमे quantitative ability और English language and comprehension आपसे पूछा जाएगा quantitative ability के 50 questions होगे और English language and comprehension के 100 questions होगे तो 150 questions, 200 marks, 2 hours आपको दिये जाएगे ये objective type होगा जो prelims exam है और जो mains का first paper है ये दोनों objective type के होगे और दोनों ही language में available होगे English में यानि कि जो paper set आपको दिया जाएगा वो English में भी होगा और Hindi में भी होगा descriptive जो exam होगा mains examination के लिए उसमें या तो आप English में दे सकते हैं उसे या फिर Hindi में दे सकते हैं इसमें आपको क्या लिखना है descriptive paper होगा English में और Hindi में जिसमें कि आपको essay letter या फिर application लिखना होगा जोगी 100 marks का होगा और time आपको 1 hour दिया जाएगा इसके लिए इसमें भी negative marking है one third आपकी negative marking है इसके बाद आपका एक skill test होगा computer proficiency test जिसमें की तीन modules होगे पहला है word processing दूसरा है spreadsheet तीसरा है generation of slides each module 15 minutes का होगा यह qualifying in nature है यह tough नहीं है आप अगर practice करेंगे और आपको थोड़ी बहुत knowledge होगी computer की आपको excel powerpoint और word की knowledge होगी तो इसे आप easily qualify कर लेंगे तो यह था आपका scheme of examination तो अगर आप ए graduate candidate है तो इस vacancy के लिए बिना delay किए apply करिए क्योंकि इसमें जो initial enhanced salary आपको दी जा रही है वो भी बहुत अच्छी है तो इसमें बिना delay किए आप इसका last date का wait करें जितना जल्दी हो सके form को fill कर दें I hope कि आज की वीडियो आपके लिए helpful रही हो इस वीडियो को like और share करिएगा चैनल को बिना subscribe किये मच जाएगा उसके साथ में जो bell icon है उसे भी जरूर प्रेस कर दीजेगा आप हमें facebook, instagram और telegram पे भी follow कर सकते हैं तीनों ही चीजों का link वीडियो के description में है वहाँ पे जाके पृत्वी foundation को follow कीजिए Thank you so much for watching